एक और नागपूर के फुटाला ताला पर वैलन्टाइन टी बड़ी जोड़ार तरीक से मना गया तो वहीं दूसरी और कैंसर के बच्चों के लिए जीमसी द्वारा रख्तदान शिपिर क्या गया इस मौके पर सेकडों लोकों ने रख्तदान क्या इंटरनाशनल चाइल्ड हुड कैंसर डेकियो बलक्ष में डिपार्टमेंट अफ रेडियेशन थेरिपी और अन्कलोलोजी गवर्मेंट बेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल की और से पुटाला ताला परिसर में भव्या रख्तदान शिपिर का आयचन क्या गया था इस आयचन में डॉक्टर्स बड़ी संख्या में मौझू थी डॉक्टर्स वारा नए नए स्लोकन्स दिये के रख्तदान करने के लिए शहर के लोगों ने बड़े ही उच्छा के साथ रख्तदान किया अब तक तक तकरी बैंट दोसों के आसपास लोगों ने रख्तदान किया इस रख्तदान शिपिर के बारे में आये जब कामरे इनों ने इन्बिस्यल समक्ष जान का लिए थी नाकपुर्शर का ये एतियासी कोई फुटाला तालाब है जहां पे 365 दिन में से 365 दिन कोई न कोई ऐसे प्रोग्राम होते है जिसके चलते बड़ी संख्या में यहां पे कॉलेज के युवा हो यह फिर और भी कुछ ऐसे दफ्तर कैसे करमचारी जो बड़ी संख्या में यहां पे आते कई परिवार अपने चोटे बच्चों को लेके भी आते आज का दिन जो है दो बाइनों में बड़ा महतोफुर्ण है एक तो आज के दिन यहां वेलेंटाइंडे मनाने के लिए लोग आये हुए तो वही दूसरी और जीमसी के और से बहतरीं काम याने रखतदान का शिबीर का कारेकम यहां पर लगाया गया है इस समय हमारा साथ में जीमसी के जो यहां पे जो आयो जो कहाई है उनके पाथ चलते हैं उनसे जाना चाहिए कि आखिरकार वेलिंटेंडे के उपर में जिस प्रकार से आज यह काम कास किया जा रखतदान का यह कितना महुत पूर है सर यह बता है कि क्या उदेशा आज के दिन पर यह कारेकम लेने के पीछेगा 15 फेप का Cancer Childhood International Day है उसके पूर्व संदा में हमेर अक्तदान शिबीर यहां आयो जीत करते हैं यहां बड़े संख्या में आज आप देखे होंगे कि यहां GMC के सारे स्टूडन्ट यहां आये हुए है और सारे कैंपनिंग करते हुए Cancer के पिडित बच्चों के लिए यहां Blood Donation Camp और्गनाईज किया है उसमें उन्होंने अपना सभबाग दिया है अभी तक लगबग 200 से 210 तक Blood Donor यहां हुए है और अभी हम थोड़ी दिर में इसको क्लोज कर रहे हैं किसके सभीत तत्वावधान में यह कारेकन लिया गया है मेडिकल कॉलेज और स्टुडेंट आर्गनाईजेशन डॉक्टर केम कमरे ऑंकलाजिस्ट और कुछ पब्लीक भी है जो यह स्पांसर्शिप दी है अब तक के 200 लोगों ने रख्तदान किया रख्तदान करना अपने आप में बहुत ही स्रिष्टदान ऐसा है क्योंकि रख्तदान करने से किसके अगर जान बचती है तो जरूर रख्तदान कीजे का वरना कई हम देखते कि कई दुरगटना में हमारा खून यूँ ही ऐसे बहते जले जाता है लेकिन कोई कांफगाज नहीं था लेकिन अफसोस कि इस समय में अगर हमारे को जो जो करकरों की जो पेसेंट जो कैंसर के जो बच्चे जो प्रभावित हुए जिने खून की बहुत जादा जरूरत है ऐसे बच्चों के काम आने के लिए आज यह बहुत अच्छा है एक उपक्रम मैं कहना चाहूंगा ब्लड डोनेशे का कारेक्ण लिया गया है जिससे बच्चे अच्छे हुए और बच्चे यदि अच्छे है तो यकिन हमारा देश भी मजबूत होगा नागपूर के फुटाला तलाप से केमरा पर सब सुभाश के साथ संजय मेरे इन बीसिनिस नागपूर